आपने कोई भी क्लेम किया है अगर UAN portal पर जाके, तो आपको समय समय पर उसको चेक करते रहना चाहिए कि उसमें क्या क्या चेंजेस हुआ है, एक्सेप्ट हुआ है, under process है या रिजेक्ट हो गया है। यहाँ पर मैंने एक पीएफ एडवांस के लिए क्लेम किया है और यहाँ पर मैं देखने जा रहा हूँ कि अभी तक उसमें क्या प्रोसेस हुई है। तो यहाँ पर ये हमने UAN portal पे आए और यूएन नंबर डाल के, पासवर्ड डाल के इसको खोल लिया, जैसे कि जीमेल आईडी खोलते हैं तो कुछ इस तरह का दिखाई देता है। अब यहाँ पर क्या करना है, हमें जाना है ऑनलाइन सर्विस में। ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक करेंगे तो चार ऑप्शन मिलेंगे। क्लेम, अगर आपको क्लेम करना है यानी पीएफ निकालना है एडवांस या फुल पीएफ या पेंशन, तो आप पहले को सेलेक्ट करें। अगर आप कोई क्लेम किया है, पीएफ निकालने का आपने एप्लीकेशन डाला है, तो अपना ट्रैक क्लेम स्टेटस पर तीसरे नंबर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आज तक जितना भी क्लेम आपने UAN portal से किया है अपनी इस आईडी से, तो वो सारी डिटेल्स दिखाई देगी। ये देखिए, मैंने 29 जनवरी 2022 को एक क्लेम किया था एडवांस के लिए, फॉर्म 31, क्लेम सेटल हो गया। फिर उसके बाद मैंने 24 अक्टूबर 2023 को यहाँ पर क्लेम किया है, क्लेम रिजेक्ट हो गया है, insufficient service for construction of house. यानी एक बार मैं क्लेम ले चुका हूँ हाउस ऑफ कंस्ट्रक्शन का, तो अभी उतना समय हुआ नहीं है, दोबारा अप्लाई किया इसलिए रिजेक्ट हो गया। अब मैंने यहाँ पर बीमारी के लिए, इलनेस के लिए डाला है 15 नवंबर 2023 को, ये under process बता रहा है, under process चल रहा है। अगर जैसे जैसे इसमें काम होता रहेगा, यहाँ पर करंट स्टेटस में स्टेटस चेंज होता रहेगा। रिजेक्ट हो जाएगा तो भी रिजेक्ट दिखाई देगा, under process है इसका मतलब अभी कार्रवाई चल रही है। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर हमें क्या और कितने दिनों बाद मिलता है। इस तरह से हम UAN portal पर आके कोई भी क्लेम उसको चेक कर सकते हैं। अगर आप पूरी डिटेल्स देखना चाहते हैं तो यहाँ पर पीडीएफ है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। इसमें सारी डिटेल्स दिखाई देगी कि आपने कितना रुपए के लिए अप्लाई किया था, क्या अप्लाई किया था, किस कैटेगरी में क्या क्या चीज़ें, सारी डिटेल्स यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर सारा चीज़ इसमें पीडीएफ जो डाउनलोड होगा उसमें दिखाई देगा। तो आप इस तरीके से कोई भी क्लेम आके चेक कर सकते हैं UAN portal पर। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।